दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बता रहा हूं मैत्री भर्ती वाले जितने भी थे पशुपालन विभाग में दोस्तों मैत्री भर्ती हुई थी और उसके बारे में ही जो दोस्तों मैं आप लोगों को बता रहा हूं, जिस प्रकार से veccinator sahayak, paravet, गोकुल मिशन इत्यादि वालों का समस्या चल रहा है सैलरी को लेकर के। अभी पिछले पिछले 2021 में ही जो है अभी पशु मैत्री की भर्ती हुई थी और पूरी तरह तरीके से यह भर्ती अभी जो है हुई है अच्छे तरीके से। और उसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इन लोगों ने भी अब अपने सैलरी को लेकर के मांग किया है, तो क्या है इनकी मांगे, तो आइए अब आपको एक नज़र डालते हैं और बताते हैं। veccinator सहायकों की तो छः सूत्रीय मांग थी, लेकिन जो paravet पशु मित्र वाले हैं इनकी मांग जो है दोस्तों वो जो है आठ सूत्रीय है। तो आइए बताते हैं आपको क्या मांगे हैं पूरी इनकी। और इन लोगों ने भी जो है एक बार फिर से चुनाव से पहले अपना काम कराने के लिए, सैलरी बढ़वाने के लिए दोस्तों आठ सूत्रीय मांग जो है सरकार के सम्मुख रखी है। और इन मांगों पर क्या होता है तो सबसे पहले आइए हम आपको बताते हैं इन मांगों को लेकर के। अगर आप पशु veccinator sahayak, paravet, गोकुल मिशन या फिर पशुपालन विभाग के कर्मचारी हैं तो आप इस चैनल को अपडेट हो जाएं और इससे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर ऐसी ही जानकारियां आपको हमेशा दी जाती हैं ताकि आप सारी जानकारियों से अपडेट रहें। तो दोस्तों बिना टाइम गवाए हुए चलिए शुरू करते हैं। दो मिनट में आपको बताते हैं पूरी न्यूज़ के बारे में। paravet पशु मित्र ने पशुपालन विभाग में कार्य कर रहे paravet पशु मित्र को विभाग के दिशा निर्देश पर पशुपालकों के घर घर जाकर पशुओं का टीकाकरण, बधियाकरण, कृत्रिम गर्भाधान का कार्य कर रहे और सरकार द्वारा उन्हें किसी प्रकार का वेतन नहीं मिलता है। इसी को लेकर के paravet पशु मित्र आठ सूत्री मांगों को लेकर के मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी को ज्ञापन दिया। पहली मांग में ही paravet पशु मित्र को सम्मानजनक मासिक मानदेय पंद्रह हजार से अठारह हजार रुपया दिया जाए। दूसरी मांग है paravet पशु मित्र को कार्य अत्यंत ही जोखिम भरा है, इसलिए हम सबको दस लाख तक का बीमा सुरक्षा दिया जाए तथा इसका लाभ भी दिया जाए। तीसरी मांग है paravet पशु मित्र के लिए सेवा नियमावली बनाई जाए। चौथी मांग है राष्ट्रीय गोकुल मिशन में प्राइवेट प्रशिक्षित एवं वेतन भोगी लोगों को न रखकर paravet को ही रखा जाए और पशु मित्रों को शत प्रतिशत भागीदारी सुनिश्चित की जाए, क्योंकि किसी भी प्रकार का मासिक मानदेय मान मानदेय एवं वेतन नहीं दिया जाता है। पांचवा, टीकाकरण कार्य में सभी रोग से संबंधित टीका लगाए जाने पर कम से कम दस रुपये प्रति टीकाकरण दिया जाए। छठवीं मांग है राष्ट्रीय गोकुल मिशन में कृत्रिम गर्भाधान एवं उत्पन्न संतत की फीडिंग का कार्य कंप्यूटर सहायता द्वारा कराया जाए। सातवां मांग है गोकुल मिशन के तहत paravet पशु मित्रों को मिलने वाले संसाधन जैसे ए आई किट, और आदि उपकरण जो हैं काम में आते हैं, वो उपलब्ध कराए जाएं। तो राष्ट्रीय गोकुल मिशन में कृत्रिम गर्भाधान पर डेढ़ सौ एवं उत्पन्न संतत पर तीन सौ रुपये और दिया जाए। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।